CIDCO मुख्यालय में रक्तदान शिविर का आयोजन, सैकड़ों कर्मचारियों ने रक्तदान में लिया हिस्सा। Navi Mumbai के बेलापुर में CIDCO भवन में आज महारक्तदान शिविर का आयोजन किया गया। राज्य के मुख्यमंत्री एवं स्वास्थ्य मंत्री के आह्वान पर आयोजित इस रक्तदान शिविर में CIDCO के एक सौ छप्पन कर्मचारियों और अधिकारियों ने रक्तदान किया। इस अवसर पर CIDCO एम डी संजय मुखर्जी समेत कई उच्च अधिकारी भी मौजूद थे। जे जे अस्पताल की मदद से CIDCO कर्मचारी संगठन द्वारा आयोजित इस रक्तदान में कर्मचारियों के अच्छे प्रतिसाद को लेकर CIDCO एम डी ने कहा कि सी एम उद्धव ठाकरे ने राज्य के अस्पतालों में रक्त की कमी का हवाला देते हुए रक्तदान का आह्वान किया था। इस आह्वान को प्रतिसाद देते हुए ब्लड डोनेशन कैंप लगाया गया है ताकि कोरोना काल में हुई रक्त की कमी को दूर किया जा सके। उन्होंने प्लाज्मा डोनेशन कैंप लगाने का भी सुझाव दिया। वहीं कर्मचारी संगठन अध्यक्ष नीलेश तांडेल ने अच्छे प्रतिसाद पर सबका आभार जताया।
ये, ये बताने में खुशी होती है कि अभी तक के डेढ़ सौ से ज़्यादा लोगों ने रक्तदान किया हुआ है। सत्तर लोग ऐसे थे जिनको रक्तदान करना था, लेकिन किसी प्रकार के कोमॉर्बिडिटी की वजह से वो रक्तदान नहीं कर पाए और अभी भी लोग आ रहे हैं तो और रक्तदान जो है वो किया जाएगा। मैंने एक यहाँ पर आइडिया दिया कि क्यों ना हम कोविड रिकवरीज़ का एक प्लाज्मा डोनेशन कैंप भी लें और मुझे खुशी हुई कि जे जे के डॉक्टर्स और हमारे जो संगठन संगठन के जो पदाधिकारी है उन्होंने उसको मान्य किया और नेक्स्ट इंस्टॉलमेंट में उस प्रकार का काम करने का उन्होंने कबूली दी हुई है।
मकसद है वो मकसद आदरणीय उद्धव जी ठाकरे मुख्यमंत्री साहब और आरोग्य मंत्री साहब, इन्होंने जो अपील किया था कि हमारे यहाँ आज पूरा महाराष्ट्र में ब्लड बहुत कम है, शॉर्टेज है, तो उसके हिसाब से ब्लड देना ज़रूरी है। वो अपील हमें एक्सेप्ट किया और CIDCO एम्प्लॉयज़ यूनियन की तरफ से जो कैंप हुआ आज, उसमें करीब एक सौ साठ के आगे जाके ब्लड डोनेट हो गए।
Bureau report, T V one India.
और खबरों के लिए टीवी वन इंडिया को सब्सक्राइब करें और नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकॉन को दबाना मत भूलें।